Radhe Radhe friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ये गर्मियों की पोशाक है जो कि लड्डू गोपाल जी को बहुत ही आरामदायक होती है। हमने ये प्योर कॉटन के कपड़े से बनाया है जिससे कि लड्डू गोपाल जी इसको डेली यूज़ में पहन सकते हैं। ये ड्रेस बिल्कुल न्यू पैटर्न की है, बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाती है। इसको बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है। इसके साथ ही साथ मैंने हर नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए मेज़रमेंट भी बताया है। तो प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप ये ड्रेस आसानी से बना सकेंगे और अपने लड्डू गोपाल जी को गर्मियों में पहना सकते हैं। पीछे की तरफ से भी देखिए इसका लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। ये ड्रेस को बनाने के लिए हमें ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती है। बहुत ही कम कपड़े में हम ये खूबसूरत सी पोशाक बनाकर लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हैं। तो अगर आप इस ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हमने येलो कलर के कॉटन के फैब्रिक में से देखिए दो पीसेस कट कर लिए हैं। इसकी जो हमने लंबाई रखी है वो हमने एट इंच यानी कि आठ इंच रखी हुई है और इसकी जो हमने चौड़ाई रखी है वो हमने फाइव इंच यानी कि पाँच इंच रखी हुई है। हमने दोनों ही पीसेस का मेज़रमेंट बिल्कुल सेम रखा है। इसकी भी लंबाई आठ इंच है और इसकी भी चौड़ाई पाँच इंच ही है। ये मेज़रमेंट हमने पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए रखा है। तो अगर आप इसे बड़े नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आपको लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है। यानी कि पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमने आठ इंच की लंबाई रखी है तो छः नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए नौ इंच की लंबाई होगी, सात नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए दस इंच की लंबाई होगी। ऐसे ही जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा हमको लंबाई में एक एक इंच ऐड करते जाना है और ये जो हमने इसकी चौड़ाई रखी है इसमें आपको आधा आधा इंच ऐड करते जाना है। और अगर आप इसे छोटे नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर घटता जाएगा आपको लंबाई में से एक एक इंच घटाते जाना है और ये जो हमने चौड़ाई रखी है इसमें से आपको आधा आधा इंच घटाते जाना है। अब देखिए ये वाला जो पीस है इसको हमें इसके ऊपर रखना है, बिल्कुल बराबर करते हुए रखेंगे हम इसको। अब हमें इसको बीच में से फोल्ड कर लेना है एक बार, इसको फिर हम एक बार और ऐसे फोल्ड कर लेंगे। देखिए अब इधर की तरफ से ये फोल्डेड वाली साइड है और इधर की तरफ से ये ओपन वाली साइड है। तो जो ये फोल्डेड वाली साइड है इधर से हमें नेक ड्रॉ कर लेना है। हम देखिए पहले निशान बना लेंगे, हम वी शेप में नेक ड्रॉ करेंगे। अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे।
कट करने के बाद अब हम देखिए जब इसको ओपन करेंगे तो इसका शेप कुछ इस तरीके से आएगा। तो देखिए इसके चारों तरफ से एक बार आप मार्किंग कर सकते हैं इस तरीके से, जिससे कि आपको सिलाई लगाने में आसानी होगी। देखिए हमने चारों तरफ से थोड़ी दूर पे मार्किंग कर ली है, जिससे कि हमको सिलाई लगाने में आसानी होगी। अब हमें इसी के ऊपर चारों तरफ से एक सिलाई लगा लेनी है। आप देख सकते हैं हमने गले के चारों तरफ से सिलाई लगा ली है। हमने जो निशान बनाया था हमने उसी के ऊपर से सिलाई लगाई है। अब हमें गले के चारों तरफ से छोटे-छोटे से कट्स लगा लेने हैं। देखिए हमें बहुत बड़े कट्स नहीं लगाने हैं, छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे हम, जिससे कि हमें इसको पलटने में भी आसानी होगी, फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। हमें ध्यान देना है कि जो हमने सिलाई लगाई है वो नहीं कटनी चाहिए, उसके पहले ही हम बिल्कुल छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे। चारों तरफ से कट्स लगाने के बाद अब हमें इसको पलट कर सीधा कर लेना है। देखिए ये जो यहाँ पर नेक की हमने कटिंग की है इसके अंदर से हमें ऐसे इसको डालना है और ऐसे पलट लेना है। देखिए इस तरीके से पलट कर हम इसको निकाल लेंगे पीछे की तरफ से। इसको पलटने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है, ये बहुत ही आसानी से पलट जाता है। आप देख सकते हैं हमने इसको पलट लिया है। अब हमें नेक के चारों तरफ से एक सिलाई लगा लेनी है, जिससे कि इसमें अच्छे से फिनिशिंग आएगी। मैं आपको बता दूं कि हमें गला बहुत छोटा भी कट नहीं करना है और बहुत बड़ा भी कट नहीं करना है। अगर हम गला बहुत छोटा कट करेंगे तो लड्डू गोपाल जी को सिर में ये पहनाने में बहुत प्रॉब्लम आएगी। तो इसीलिए आप इसका जो मेज़रमेंट है ये लड्डू गोपाल जी के सिर के हिसाब से रखें। आप गला इतना ही बड़ा बनाएं जो कि लड्डू गोपाल जी के सिर में आसानी से आप पहना सकें। हमने देखिए गले के चारों तरफ से सिलाई लगा ली है। आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। अब देखिए हमें इसको इस तरीके से पलट लेना है। ये देखिए जो दो पीसेस हैं ना, तो नीचे वाला जो पीस है इसको पहले हमें अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर लेना है और ये जो ऊपर वाला पीस है इसको भी हमें अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। उसके बाद इसको हम इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से बिल्कुल बराबर करते हुए और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से इन दोनों तरफ से भी हम ऐसे फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे और इन दोनों तरफ से भी, यानी कि हमें चारों तरफ से ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा लेनी है। देखिए हमने इस पर फोल्ड करते हुए सिलाई भी लगा ली है। आप देख सकते हैं अब इसमें आगे और पीछे दोनों तरफ से कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। अब हमने ये वाइट कलर की लेस ले ली है। ये बहुत ही सुंदर लेस है जो कि मार्केट में इजीली मिल जाती है और बहुत सस्ती भी मिलती है। इसको देखिए हमें इस यहाँ पर रखना है इस तरीके से और ऐसे रखते हुए इसको यहाँ चारों तरफ से लगा लेना है। हमने देखिए इस पर चारों तरफ से लेस भी लगा ली है।
अब हमने येलो कलर के फैब्रिक में से दो पीसेस कट कर लिए हैं। इसकी लंबाई हमने पाँच इंच रखी है और इसकी जो हमने चौड़ाई रखी है वो डेढ़ इंच यानी कि वन एंड हाफ इंचेस रखी है। दोनों पीसेस की लंबाई और चौड़ाई हमने बिल्कुल सेम रखी है। अब देखिए हमें इसको इस तरीके से रखना है और ऊपर की तरफ से इसको डबल फोल्ड करते हुए यहाँ से सिलाई लगा लेनी है और यहाँ नीचे की तरफ से भी इसको डबल फोल्ड करते हुए ऐसे सिलाई लगा लेनी है। इसके साथ ही साथ हम दोनों कॉर्नर से भी इसको फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। हमने देखिए दोनों पीसेस पे फोल्ड करके सिलाई लगा ली है। हमने ऊपर और नीचे दोनों तरफ से सिलाई लगाई है। इसके साथ ही साथ हमने दोनों कॉर्नर्स पे भी फोल्ड करके सिलाई लगाई है। अब हमें ये ड्रेस ले लेनी है और इसको देखिए पलट कर पीछे की तरफ से रखेंगे हम इस तरीके से। और ये जो हमने पट्टी बनाई है इसको हमें यहाँ पर रखना है, यानी कि गले के आधा इंच नीचे हमें इसको यहाँ से रखना है और यहाँ से यहाँ तक इसको सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है। इन दोनों कॉर्नर से हम इसको खुला ही छोड़ देंगे, हमें सिर्फ ऊपर और नीचे दोनों तरफ से इसको जॉइंट करना है। इसी तरीके से ये वाली जो पट्टी है इसको भी हमें गले के आधा इंच नीचे रखना है इस तरीके से। और देखिए यहाँ से यहाँ तक इसको जॉइंट करना है। दोनों कॉर्नर से हमें खुला छोड़ना है क्योंकि हम इसमें डोरी डालेंगे। हमने देखिए दोनों तरफ से पट्टी भी जॉइंट कर लिया है। आप देख सकते हैं हमने सिर्फ ऊपर और नीचे की तरफ से इसको जॉइंट किया है, दोनों तरफ से हमने इसको ऐसे खुला ही छोड़ दिया है क्योंकि हमने देखिए गोल्डन कलर की डोरी में से दो पीसेस कट कर लिए हैं 10-10 इंच के। अब हमें एक पीस को देखिए इसके अंदर डाल के इधर से निकाल लेना है और दूसरा वाला पीस हमें इसके अंदर डाल के इधर से निकाल लेना है। हमने देखिए पीछे की तरफ से दोनों पीसेस में डोरी भी डाल ली है। अब हमें लड्डू गोपाल जी के सिर में देखिए इसको ऐसे पहना लेना है और ये जो डोरी है इसे हमें बांध लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स इस ड्रेस का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। चलिए अब हम लड्डू गोपाल जी को ये ड्रेस पहना कर दिखाते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.